हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं अपने बिजनेस कम्युनिकेशन के नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने चाहें जिसका नाम है कम्युनिकेशन प्रोसेस। ठीक है, अब दोस्तों एग्जाम में जब आप लोग क्लास ट्वेल्थ में होते हो तो कम्युनिकेशन प्रोसेस जो है बहुत छोटा सा दिया होता है वहाँ पे, बट आपको अपने semesters के एग्जाम में बहुत ज़्यादा लिखना होता है। तो आपको कैसे पढ़ना है, कितने पॉइंट्स लिखने हैं, ये सब कुछ यहाँ पे आप लोग देखोगे। एंड दोस्तों देखो, लिखने से ज़्यादा आपको ये भी ध्यान रखना कि आपको चीज़ें आनी चाहिए। एग्जाम में कॉपी भरना एक अलग बात है, समझना एक अलग बात है, नंबर आना एक अलग बात है। तो ये भी नोटिस करो कि आपको चीज़ें आनी भी चाहिए, ठीक है ना। ओके, अब दोस्तों कम्युनिकेशन प्रोसेस, दोस्तों कम्युनिकेशन क्या होता है मैंने आपको बता ही दिया था, फिर भी यहाँ पे हल्का सा इंट्रोडक्शन कर देते हैं। दोस्तों communication is a process. Communication क्या है? एक प्रोसेस को बोला गया है जहां पे हम लोग एक्सचेंज करते हैं आइडिया, व्यूज, फैक्ट, फीलिंग। दोस्तों कम्युनिकेशन एक ऐसा माध्यम है, क्या है, एक ऐसा माध्यम है जहां पे हम लोग इंफॉर्मेशन को शेयर करते हैं। वो इंफॉर्मेशन हो सकती है, आइडिया हो सकता है, व्यूज हो सकता है, फैक्ट, फीलिंग। अगर कोई किसी के सामने रो रहा है, हंस रहा है, प्यार से बात कर रहा है, तो ये भी एक टाइप का कम्युनिकेशन ही होता है, ठीक है ना। कम्युनिकेशन जो बोल के हो वही कम्युनिकेशन नहीं होता है, जो लिख के हो वही कम्युनिकेशन नहीं होता है। बोल के, लिख के, बता के, इमोशंस, फीलिंग्स, सब कुछ एक कम्युनिकेशन ही होता है, ठीक है ना। ओके, अब दोस्तों बिटवीन और among people to create common understanding, जिससे कि ये लोगों के बीच में होता है, जिससे कि एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग हो सके। अगर एक बच्चा रो रहा है एंड उसकी माँ उसको समझा रही है, तो माँ का मोटिव क्या है कि वो शांत हो जाए, ठीक है ना। तो दोस्तों ये भी एक टाइप का कम्युनिकेशन है। Okay, spoken and written word, अगर कोई बोला गया वर्ड है या फिर रिटन वर्ड है या फिर कोई गेस्चर है, गेस्चर का मतलब दोस्तों कोई अगर हाथ दिखा रहा है, ठीक है ना, कोई इशारा कर रहा है, ठीक है, कोई डायग्राम हो गया, are some of the common means of communication. ये सब कम्युनिकेशन के कुछ तरीके हैं, ठीक है। Communication is a means of telling, जहां पे हम लोग बोलते हैं, जहां पे सुनते हैं, जहां पे समझते हैं इंफॉर्मेशन को। It is a process of sending and receiving and understanding of anything. यहाँ पे हम लोग कुछ सेंड कर रहे हैं, कुछ सामने वाले को बता रहे हैं, कोई चीज़ रिसीव कर, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो मैं आपको पास में इन्फॉर्म, मैं हूँ सेंडर एंड आपको इन्फॉर्मेशन भेज रहा हूँ, ठीक है। आप लोग इन्फॉर्मेशन को रिसीव कर रहे हैं, इन्फॉर्मेशन को समझ रहे हो, of anything in any form, किसी भी माध्यम से, बिटवीन टू और मोर पर्सन या फिर पार्टीज, ठीक है ना। दो लोग भी हो सकते हैं कम्युनिकेशन में, दो से अधिक भी हो सकते हैं। तो दोस्तों कम्युनिकेशन एक ऐसा तरीका होता है जहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन जो है सेंडर से रिसीवर तक जा रही है, जिससे कि दोनों लोग सेम चीज़ को समझ सकें। अगर मैं आपको ये चैप्टर पढ़ाना चाहता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि ये जो चैप्टर है आप वही समझो, कुछ और मत समझो। तो कॉमन अंडरस्टैंडिंग होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब दोस्तों फीचर्स ऑफ कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन के फीचर्स क्या क्या होते हैं, ठीक है। पहला है टू पार्टीज एट लीस्ट, कम से कम दो पार्टी होनी ही चाहिए, एक होगा सेंडर एक होगा रिसीवर। तो एग्जाम में जब पूछेगा ना तो बस हेडिंग लिख के मत आ जाना, समझ आ गया।
अंदर भी लिखोगे there is a sender who send message to receiver. Receiver कौन होता है? Who receive the message, ठीक है। फिर मैसेज, भैया मैसेज मतलब इंफॉर्मेशन जो कि आप एक्सचेंज करने वाले हो, जो कि आप सामने वाले को देने वाले हो। मैं आपको कम्युनिकेशन चैप्टर पढ़ाया हूँ तो मैं आपको इस चैप्टर का इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ठीक है। प्रोसेस, दोस्तों कम्युनिकेशन क्या है? एक प्रोसेस, एक माध्यम है जिसकी मदद से मैं आपको पढ़ा पा रहा हूँ, ठीक है ना। फिर involve both information and understanding, यहाँ पे इंफॉर्मेशन भी होगी और अंडरस्टैंडिंग भी होगी। मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, आप लोग उसको समझ रहे हो, ठीक है। फिर इंक्लूड फीडबैक, भैया इसमें आपका फीडबैक बहुत जरूरी है कि भैया समझने के बाद में आप फीडबैक दो कि आप क्या समझे, ठीक है। और दोस्तों कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, कम्युनिकेशन क्या है? एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस, कभी भी खत्म नहीं होती है, नेवर एंडिंग प्रोसेस है ये, ठीक है। नेवर एंडिंग प्रोसेस यहाँ पे लिखा भी हुआ है, ठीक है ना। Okay, it is a pervasive function. क्या है ये? परवेसिव फंक्शन है। ओके, परवेसिव का मतलब होता है चाहे बिजनेस का कोई भी लेवल हो, चाहे कोई भी जगह हो, चाहे कोई भी लेवल हो, कम्युनिकेशन हर जगह होता है। टॉप मिडिल सुपरविजरी, मंदिर मस्जिद, हर जगह कम्युनिकेशन होता है, रोड पे, सड़क पे, हर जगह, ठीक है। Science as well as art, ये क्या है? साइंस भी है और आर्ट भी है। साइंस का मतलब होता है ये एक साइंटिफिक तरीका भी है और ये एक आर्ट भी है, कला भी। कभी कभी बड़े बड़े बिजनेसमैन अपनी बातों से ही कस्टमर को भैया अट्रैक्ट कर लेते हैं, ठीक है ना। Okay, and attainment of goal. Communication क्यों कहते हैं भैया? कम्युनिकेशन क्यों कहता है इंसान कि किसी न किसी गोल को अचीव करने के लिए, एक ऑफिस में काम कर रहे हैं तो अपने एम्प्लॉय से अगर अच्छे से बात नहीं की जाएगी तो वो लोग अपना काम अच्छे से नहीं करेंगे। तो कम्युनिकेशन गैप अगर होता है बिजनेस के अंदर तो बिजनेस का गोल अचीव नहीं हो पाता है। ध्यान रखना एक बात का, हम लोग केवल कम्युनिकेशन नहीं पढ़े, हम लोग पढ़ रहे हैं बिजनेस कम्युनिकेशन, ठीक है ना। ओके, अब दोस्तों प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन, देखो ये अपना है टॉपिक मेन जो कि अपने एग्जाम में लिखना है, कम्युनिकेशन प्रोसेस। तो communication is a continuous process that we find every day in our daily life at every stage and every moment. Communication एक ऐसी चीज है जो कि अपने लाइफ में हम लोग हर जगह, हर टाइम, हर एक स्टेज पे देखते हैं, ठीक है ना। The systematic form of this process, जब इसी चीज को हम लोग सिस्टमैटिक तरीके से समझते हैं तो इसी को बोलते हैं कम्युनिकेशन प्रोसेस। क्या बोलते हैं? कम्युनिकेशन प्रोसेस बोलते हैं। In the process the sender, इस प्रोसेस के अंदर सेंडर जो होता है वो ट्रांसमिट करता है, मतलब भेजता है मैसेज को, इन्फॉर्मेशन को, आइडिया को, फैक्ट को, फिगर को, किसको भेजता है? रिसीवर को भेजता है। कोई जरूरी नहीं कि मैसेज ही है, वो कुछ भी हो सकता है। There are various other elements in this addition to sender. Sender और रिसीवर के अलावा भी बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं कम्युनिकेशन के प्रोसेस में, तो वो क्या होते हैं चाहिए हम लोग देखते हैं। ये है आपका प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन। तो एग्जाम में ये डायग्राम बनाना बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके, ये इंपॉर्टेंट है, समझ जाओ। नहीं बनाओगे तो कहीं ना कहीं नंबर आपके कटेंगे, बनाओगे तो नंबर आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे, ठीक है ना। ओके, सबसे पहला होता है सेंडर, ठीक है ना, दूसरा मैसेज, तीसरा इनकोडिंग, फिर मीडिया, मीडियम भी बोलते हैं इसको, चैनल भी बोल सकते हैं, मीडिया बोलो चाहे चैनल बोलो चाहे मीडियम बोलो, कहीं कहीं पे ये आपका मीडियम लिखा होता है, मीडियम मतलब होता है माध्यम, ठीक है ना। फिर रिसीवर, डिकोडिंग एंड फीडबैक। ये है आपका कम्युनिकेशन का प्रॉपर प्रोसेस का चार्ट, ये आपका बनाया गया इस तरीके से। तो सेम टू सेम नीचे वाला ऊपर दोनों बना के आ जाना, ठीक है ना, अच्छे से आपको मार्क्स मिलेगा, ठीक है। अब दोस्तों क्या क्या होता है, सबसे पहले ये एक सेंडर है, क्या कहेगा ये सेंडर, सेंडर मैसेज भेज रहा है, मैसेज मतलब मैं हूँ सेंडर, यहाँ पे देखो मैं हूँ क्या सेंडर, और मैं आपको मैसेज दे रहा हूँ, क्या दे रहा हूँ, एक कम्युनिकेशन चैप्टर पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। दूसरा फिर इनकोडिंग। अब दोस्तों इनकोडिंग क्या होता है, एग्जाम में आपको पता तो है कि ये इनकोडिंग, जब लिखने जाओगे ना भैया आपको वर्ड्स नहीं मिलेंगे। बहुत सारे लोग होते हैं जिनको पता तो होता है बट वो लोग लिख नहीं पाते हैं। दोस्तों देखो मुझे आपको अगर कोई चीज़ बतानी है तो पहले वो चीज़ें मेरे दिमाग में आएंगी, ठीक है ना। अब वो दिमाग से वो जो वर्ड्स में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है ना, आइडिया लैंग्वेज में जब कन्वर्ट होती है उसको बोलते हैं इनकोडिंग, क्योंकि मुझे वो चीज़ आपको बताने के लिए किसी न किसी लैंग्वेज का, भाषा का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि कोई चीज़ अगर मेरे दिमाग में है तो वो मैं आपको कैसे बताऊं। तो इनकोडिंग एक ऐसा प्रोसेस होता है जहां पे हम लोग अपने आइडिया को, फैक्ट को, फिगर को, अपने मैसेज को एक लैंग्वेज प्रोवाइड करते हैं जिससे कि वो आप तक पहुंच सके, ठीक है ना। अब जो पढ़ते हैं डिकोडिंग भी ऐसे ही देखेंगे। तो देखो पहला होता है सेंडर। सेंडर कौन होता है, आप लोग थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिखोगे, ठीक है ना। सेंडर वो होता है the person who convey the message is known as sender. जो बंदा मैसेज को भेजता है उसको सेंडर बोलते हैं। He is the person who, अब देखो और क्या लिख सकते हो यहाँ पे, he is the person who start the communication process, जो कम्युनिकेशन प्रोसेस को स्टार्ट करता है, इसके बिना कम्युनिकेशन प्रोसेस स्टार्ट नहीं होगी। And he is the person who send message, convey message, idea, fact, figure, emotions to another person known as receiver, ठीक है ना। सेंडर हो गया। दूसरे आपका मैसेज, सेंडर भेजेगा क्या, सेंडर मैसेज भेजेगा, कोई इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो the idea हो गया, व्यूज हो गया, फैक्ट हो गया, फीलिंग्स हो गया, इमोशंस हो गया, which sender wants to share with other, जो दूसरों से वो शेयर करना चाहता है, that is known as, किसके साथ शेयर करेगा वो, रिसीवर के साथ शेयर करेगा, इसी को बोलते हैं मैसेज, ठीक है ना। इसको आप लोग शॉर्टकट में इंफॉर्मेशन भी बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो, इंफॉर्मेशन भी बोल सकते हो, ठीक है ना। अब दोस्तों आता है इनकोडिंग। अब देखो मैंने बस क्या बताया, देखो यहाँ पे लिखा भी गया है, बहुत सिंपल जगह में लिखा है मैंने, it refer to process of converting the message into communication symbol या एक पिक्चर गेस्चर। देखो कम्युनिकेशन क्या होता है मुझे पता है, बट मैं आपको समझाने के लिए बहुत सारे एग्जाम्पल का यूज़ कर रहा हूँ, बहुत सारे तरीकों का इस्तेमाल कर रहा हूँ, डायग्राम का इस्तेमाल कर रहा हूँ, बातों का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है। तो यही तो होता है इनकोडिंग, जो चीज़ें मेरे दिमाग में है उसको आप तक पहुंचाने के लिए मैं उन चीज़ों को कन्वर्ट कर रहा हूँ लैंग्वेज के अंदर, जैसे कि आप भी समझ सको, ठीक है। इनकोडिंग कौन करता है, इनकोडिंग करता है सेंडर, मैसेज को भेजने वाला, ठीक है ना, ओके। फिर मीडिया, मीडिया को बहुत सारे जगहों पे मीडियम भी जानते हैं, किसे हम जानते हैं मीडियम मतलब माध्यम, किस माध्यम से मैं आप तक कम्युनिकेशन मतलब इंफॉर्मेशन मतलब आइडिया, फैक्ट, फीलिंग को आप तक पहुंचाऊंगा। तो the medium through which sender transmit encoded message. अब ये इनकोडेड क्या है, जो मैंने कन्वर्ट किया है अपनी लैंग्वेज के अंदर, ठीक है ना, to other receiver is known as media, इसी को बोलते हैं मीडिया। स्पोकन, रिटन, चाहे मैं बोल के बताऊं, चाहे मैं लिख के बताऊं, चाहे मैं गेस्चर तरीके से मतलब इशारे से बताऊं, ठीक है ना दोस्तों। इशारा, गेस्चर भी एक टाइप का कम्युनिकेशन होता है, ठीक है ना, ओके।
Or some common medium. आप लोग अपने स्कूल के लाइन में खड़े होगे और अपने दोस्त से बात कर होगे, तभी आपको टीचर देखता है, कहता है कि अपनी आंख दिखाता है कि तो आप समझ जाते हो कि बात नहीं करना है। तो ये भी एक टाइप का क्या है, कम्युनिकेशन, जिसको हम लोग गेस्चरल कम्युनिकेशन बोलते हैं, जो कि आपको पढ़ना है। अभी अभी नहीं, आपको आगे के चैप्टर्स में इसको पढ़ना है, ठीक है ना। ये हो गया। फिर आता है भैया डिकोडिंग। क्या आता है? डिकोडिंग। अब देखो मैसेज आप तक तो आ गया, अब आप क्या करोगे, डिकोड करने का मतलब होता है आप उसको अपने हिसाब से, अपने अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से, अपने नॉलेज के हिसाब से डिकोड करने की कोशिश करोगे, समझने की कोशिश करोगे, ठीक है ना। तो the process of converting encoded message into language is known as decoding. तो डिकोडिंग कौन करता है भैया? डिकोडिंग करता है रिसीवर, ठीक है ना। रिसीवर कौन होता है अब? The person who receive the message of sender is known as receiver. जो मैसेज रिसीव करता है उसको रिसीवर बोलते हैं, ठीक है। अब दोस्तों सातवां है फीडबैक और नॉइस। बहुत सारी किताबों में आपको फीडबैक और नॉइस नहीं दिखाई देगा, बट आपको अपने प्रोसेस में इसको इन्वॉल्व करना है। देखो फीडबैक का क्या मतलब होता है, मैंने आपको कोई इन्फॉर्मेशन दी, क्या आपको वो समझ में आई, समझ में आई कि नहीं आई, ये चीज़ को समझने के लिए आपको फीडबैक देना, मतलब आपका रिस्पॉन्स कि आपको क्या समझ में आया। मैं आपको पढ़ाया हूँ, फिर आपने भैया पढ़ने पर मुझे बताया कि हाँ आपको समझ में आया कि नहीं आया। रिस्पॉन्स ऑफ रिसीवर, मतलब कि रिसीवर का रिस्पॉन्स, इसी को बोलते हैं फीडबैक, ठीक है ना। फीडबैक मतलब कि अच्छा है कि बेकार है, मैंने अच्छा पाया बेकार पाया, ये नहीं मैं पूछ रहा हूँ, मैं पूछ रहा हूँ कि आपको समझ में आया। फीडबैक का मतलब यहाँ पे ये है, ठीक है। तो आफ्टर अंडरस्टैंडिंग, मैसेज को समझने के बाद में sender, the receiver send his response to sender which is known as feedback. भैया जो रिसीवर होगा वो अपना रिस्पॉन्स भेजेगा कि हाँ समझ में आया नहीं आया क्या है, ठीक है। When the sender receive the response of receiver the communication process end. तभी जब तक फीडबैक नहीं आएगा तब तक कम्युनिकेशन प्रोसेस खत्म नहीं होगी, ठीक है। अब दोस्तों आखिरी में क्या है, नॉइस। यहाँ पे ध्यान दो आप, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दो कि ये नॉइस अलग से बनाया गया है। नॉइस का क्या मतलब होता है, सिंपल सी भाषा में बात की जाए तो डिस्टर्बेंस, इसको ये कहना है यहाँ पे आप लोग चाहो तो डिस्टर्बेंस इन कम्युनिकेशन, ठीक है ना, डिस्टर्बेंस इन कम्युनिकेशन। अगर किसी भी टाइप का कोई बाधा आ रही है कम्युनिकेशन प्रोसेस के अंदर तो उसको डिस्टर्बेंस बोलते हैं। जैसे कि भैया बाइक की आवाज़ आई है, जहाँ पे आप पढ़ते हो वहाँ पे बाइक की आवाज़ आई है, ठीक है ना, टीवी की आवाज़ आई है, किसी भी प्रकार का नॉइस या फिर आपको आवाज़ आ रही है कम्युनिकेशन में, उसको बोलते हैं नॉइस, डिस्टर्बेंस, ठीक है ना। तो देख लेते हैं any element which result in disturbance, अगर कोई किसी भी चीज़ के कारण डिस्टर्बेंस हो रहा है बिटवीन दी इंटरप्राइजेस, ठीक है ना, entire process of communication is known as noise, इसी को बोलते हैं नॉइस, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, इंपॉर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन, जो कि आपने ऑलरेडी फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा होगा, ठीक है ना, ऐसा नहीं है कि आपने नहीं पढ़ा होगा। तो यहाँ पे आप इंपॉर्टेंस को देख सकते हो, जो कि मैंने फर्स्ट चैप्टर में आपको बता दिया है, बट यहाँ पे आपकी इच्छा चाहो देखो, कुछ मैंने एड ऑन कर दी है एक्स्ट्रा, ठीक है ना, कि भैया प्लानिंग में, ऑर्गेनाइजिंग में, स्टाफिंग में, डायरेक्टिंग में, मोटिवेटिंग, कंट्रोलिंग, कोऑर्डिनेटिंग, इनोवेशन, हर जगह कम्युनिकेशन बहुत जो ये आपको लिखना है कि प्लानिंग में कम्युनिकेशन कैसे जरूरी। मानो मैं कोई प्लान बनाया हूँ, ठीक है, तो मैं जब प्लान बनाऊंगा तो मैं फ्यूचर में क्या करना है सोचना है मुझे, तो मैं लोगों से बात करूंगा ना कि क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, कहाँ चाहिए। बिना कम्युनिकेशन के प्लानिंग पॉसिबल नहीं है।
ऑर्गेनाइजिंग, चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना है, सही से करना है किसी चीज़ को। तो बिना बोले कम्युनिकेशन के क्या ऑर्गेनाइज कर पाएंगे? स्कूल को अच्छे से चलाना है तो प्रिंसिपल बैठा हुआ है स्कूल में आके, बोल ही नहीं आ कुछ, तो क्या स्कूल अच्छे से ऑर्गेनाइज होगा? नहीं हो पाएगा ना। तो हर जगह कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टाफिंग, लोगों को नौकरी पे रखना है, तो लोग आए इंटरव्यू देने के लिए, हम कुछ पूछे नहीं है उनसे, कुछ बात ही नहीं हुई है, ठीक है। तो क्या बिना कम्युनिकेशन के कोई भी चीज़ पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। हाँ, कम्युनिकेशन के बिना एक चीज़ पॉसिबल है, ठीक है, वो आपको बाद में बताएंगे हम, ठीक है। अब suggestion for sender in the communication process, भाई यहाँ पे कुछ सजेशंस बताए गए हैं कि जो सेंडर को ध्यान में रखने चाहिए कम्युनिकेशन प्रोसेस के नाम पे, ठीक है ना। अब पहला देखो, sender should free from bias and tension of mind, उसके दिमाग में टेंशन नहीं होना चाहिए एंड वो बायस्ड नहीं होना चाहिए। बायस का मतलब होता है अफेक्टेड बाय एनी पर्सन, किसी चीज़ से इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए। एक कोचिंग के अंदर दस लोग बैठे हुए हैं और एक मेरा खास फैमिली फ्रेंड का बेटा पाया है, तो मैं उसको ध्यान अगर ज़्यादा दे रहा हूँ तो मैं बायस्ड हूँ, समझ आ गया। मतलब किसी से प्रभावित होकर किसी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना उसको बायसनेस बोलते हैं। तो सेंडर जो होता है उसको बायस नहीं होना चाहिए। जितने भी नेता परिता लोग अपना भाषण देते हैं वो लोग क्या होते हैं, बायस्ड होते हैं, क्योंकि अपने पार्टी के लिए अच्छा बोलते हैं और दूसरे पार्टी के लिए हमेशा खराब होते हैं। वो नेता जो दूसरे पार्टी के बारे में भी अच्छी बातें बोलता है, उनकी अच्छी बातों को गिनाता है, वो एक अच्छा नेता माना जाता है, ठीक है, okay. Before sending message the sender should always analyse the actual content of the message. भैया किसी भी मैसेज को भेजने से पहले उसके एक्चुअल कंटेंट को खुद समझना चाहिए, फिर किसी को बताना चाहिए, ठीक है ना। Before communicating the message sender should obtain all the possible relevant information about the receiver. भैया इन्फॉर्मेशन को आपको देने से पहले किसी भी सेंडर को जब वो इन्फॉर्मेशन देता है रिसीवर को, तो रिसीवर के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन सेंडर को पता होनी चाहिए। मान लो कि मैं कहीं पे पढ़ाने गया, वहाँ पर सब बच्चे हिंदी मीडियम के, मैं इंग्लिश से पढ़ाया हूँ, तो किसी को कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो सेंडर का क्वालिटी क्या है, किस टाइप का सेंडर है, मुझे ये पता, सॉरी रिसीवर, मुझे ये पता होना चाहिए। सेंडर बना आएगा कुछ भी बोलेगा बच्चों को समझ में ही नहीं आएगा, ठीक है, ओके। यहाँ पे मैंने स्कूल का एग्जाम्पल यही है, ठीक है ना, ओके। तो रिसीवर की बैकग्राउंड कैसी है, वो कितना समझ सकता है, किस लैंग्वेज में वो समझेगा, ये सेंडर को पता होना बहुत जरूरी है, वरना तभी तो एक अच्छा टीचर बन पाएगा। अगर टीचर की बात, टीचर और स्टूडेंट की बात की जाए तो बच्चे को समझ में कब आएगा, जब टीचर समझ पाए कि बच्चा किस लैंग्वेज में समझ पाया है चीज़ों को, ठीक है, okay. Sender must ensure before communicating the seriousness of the receiver, that is whether or not to receive insensitive or receiving of the message. भैया किसी भी इंफॉर्मेशन को देने से पहले रिसीवर को, सेंडर को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि रिसीवर जो है कितना सेंसिटिव है, उस बात को लेकर कितना ध्यानपूर्वक सुन रहा है, मतलब वो मजाक में है, ठीक है ना, वो ध्यान नहीं दे रहा, आप मैसेज दे रहे हो उसको, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सीरियसनेस होना चाहिए रिसीवर के अंदर, वरना मैसेज जो है सही तरीके से नहीं जा पाएगा, ठीक है। Sender should communicate the message according to the objective of communication. देखो कभी कभी हमको कोई बात आपको कहनी है, मैं आपको डायरेक्ट नहीं कह पाता, आपको घुमा फिरा के कहता हूँ, बट कम्युनिकेशन में ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैं, मेरा जो ऑब्जेक्टिव है, मुझे कहना है कि कल आप लोगों को एक्स्ट्रा टाइम देना है काम करने के लिए, बट मैं आपको बोल रहा हूँ कि कल थोड़ा देर ज़्यादा रुक जाना, ये है वो, मतलब घुमा फिरा के बोल रहा हूँ। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो मेरा ऑब्जेक्टिव है कम्युनिकेशन का, जो मेरा मूल उद्देश्य है, उसको ध्यान में रखते हुए मुझे आपके साथ में कम्युनिकेट करना चाहिए, ठीक है ना, अपने ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखते हुए।
The sign code gestures use in communicating the message should be easy to understand. जब भी हम लोग कम्युनिकेशन करें तो जो भी साइन, जो भी लैंग्वेज, जो भी इशारे इस्तेमाल करें, गेस्चर इस्तेमाल करें, उसको ध्यान में रखें, ठीक है ना। ओके, उसको ऐसा ना हो कि कम्युनिकेशन कुछ और है, इशारे किसी और प्रकार के हों, ठीक है। Repetition of message or content message by sender helps in better expression also that the content of the message is perceived correctly. कभी-कभी होता क्या है, मैसेज भेजने वाला मैसेज को रिपीट करके भेजता है, दो तीन बार रिपीट करके, जिससे होता क्या है, समझने वाला अच्छे से समझ पाता है, ठीक है। A proper consistency should be maintained between the communicated throughout, uh, thoughts and actions of the communication. मतलब कि दोस्तों कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ठीक है ना, एक्शंस में और कम्युनिकेशन में, हमारे बात करने के तरीके में और हमारे कम्युनिकेशन में कंसिस्टेंसी ठहराव होना चाहिए, ठीक है ना, सेंडर के पास में, वरना वो अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा। Message communicated by the sender must reach the receiver on time. भैया जो मैसेज भेज रहा है सेंडर, वो रिसीवर के पास में टाइम पे पहुंचना चाहिए, टाइम पे पहुंचेगा नहीं तो क्या ही फायदा कम्युनिकेशन का, ठीक है। मुझे भैया मानो कि मेरा एक एम्प्लॉय है, मैंने उसको बोला कि भैया मेरा टिफिन जो है बारह बजे तक लेके आ जाना, ठीक है ना, और मेरा मैसेज ही वो पाया है साढ़े बारह बजे, मैंने मैसेज किया था व्हाट्सएप पे उसको दस बजे, बट वो साढ़े बारह बजे मैसेज पाया है, तो मैसेज टाइम पे ही नहीं गया, सोचो, ठीक है। तो ये हो गया। In case it does not reach the appropriate time as per the requirement of the receiver, then it will be create a confusion that will leads to, अब भैया वो कब ये क्या आएगा, तो कंफ्यूजन होगा ना, ठीक है, ये भी हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे एक डायग्राम दिया हुआ है, ये आपको रखने, लिखने की जरूरत नहीं है, आप चाहो तो बना देना एग्जाम के अंदर, ठीक है ना, ओके। अब दोस्तों यहाँ पे देखो, फीडबैक के नाम पे आपसे दो तीन नंबर या फिर चार नंबर में क्वेश्चन पूछ सकता है, गारंटी ये पूछ देता है कभी-कभी फीडबैक के बारे में। तो दोस्तों फीडबैक क्या होता है ये तो आपको पता ही चल गया, फीडबैक का प्रोसेस पूछ देता है कभी-कभी, ठीक है ना। एंड दोस्तों फीडबैक को अच्छा कैसे कर सकें ये भी पूछ देता है एग्जाम के अंदर। तो ऐसा कुछ बहुत कठिन नहीं है जो आप सोचो कि भैया क्या पूछ दिया, कम्युनिकेशन बहुत आसान है, ठीक है ना, बहुत आसान है और बहुत ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट है। तो चलो फीडबैक को भी देख लेते हैं, फीडबैक क्या होता है। आपको देखो अगर हम आपसे पूछे व्हाट इज फीडबैक, तो कहोगे फीडबैक का मतलब होता है response of receiver to the sender is known as feedback. जो कम्युनिकेशन के बाद में जब रिसीवर अपना रिस्पॉन्स देता है कि उसको समझ में आया कि नहीं आया, इसी को बोलते हैं फीडबैक, ठीक है ना। तो देखते हैं फीडबैक इज द रिस्पॉन्स, ये क्या है, फीडबैक एक तरह का रिस्पॉन्स होता है which he is convey back to the sender by the receiver, ठीक है ना। When the sender convey message, देखो यहाँ पे क्या करा, देखो आप खुद देख रहे हो यहाँ पे एक ही बात को घुमा के वो लिखने की कोशिश कर रहा है। व्हेन, अब बताया, देखो कैसे बताएगा, when the sender convey message to receiver, expect, वो एक्सपेक्ट करता है कि रिसीवर का रिएक्शन इन रिटर्न, कि रिसीवर का क्या रिएक्शन है, इसी को बोलते हैं feedback to the conveyed message, ठीक है ना। The receiver after understanding the message, जो रिसीवर होगा मैसेज को समझने के बाद में express his reaction and response to the same, ठीक है ना। दिस रिएक्शन में भी वो चाहे तो अच्छा भी हो सकता है, वो चाहे तो खराब भी, अनफेवरेबल या फिर फेवरेबल, कुछ भी हो सकता है। And the same is termed as feedback in the communication process, इसी को बोलते हैं कम्युनिकेशन प्रोसेस। देखो इसमें फेवरेबल अनफेवरेबल दोनों बता दिया यहाँ पे, ठीक है। Feedbacks helps the sender to, uh, helps the sender to communication by sending and receiving the message in better and more efficient manner. इससे होता इफेक्टिव मैनर, इससे होता क्या है दोस्तों कि फीडबैक से जो रिसीवर होता, सेंडर जो होता है उसको समझ में आता है कि उसका कम्युनिकेशन अच्छे से हो रहा है कि नहीं, ठीक है।
अब thus feedback enable exchange of information and develop better understanding between sender and receiver. Feedback से होता क्या है कि भैया सही से मैसेज को समझा गया कि नहीं, ये सेंडर को पता चल जाता है, तो वो उसके हिसाब से अपने आगे के कम्युनिकेशन को करता है, ठीक है ना। Okay, when a message is communicated by the sender to receiver, the receiver try to decode message. जब भी एक मैसेज सेंडर रिसीवर को भेजता है तो रिसीवर उसको डिकोड करने की कोशिश करता है एंड अंडरस्टैंड, वो समझने की कोशिश करता है what he has been expected him after the receive the message, so that the receiver grasps the same. अब देखो रिसीव हमने क्या बताया और सामने वाले ने क्या समझा, हो सकता है कि डिफरेंट हो, ठीक है ना, हो सकता है कुछ और समझ जाए वो, ठीक है ना। तो अब देखो ये हमको कैसे पता चलेगा भाई साहब कि हमने जो बताया आपने वही समझा, ये हम आपके फीडबैक से समझ जाएंगे, ठीक है ना। जब टीचर पढ़ाता है, बच्चे रिस्पॉन्स करते हैं, तो टीचर समझ जाता है कि वो सामने वाला क्या समझा है, वो गधा है कि नहीं, ठीक है। तो ये हो गया, तो यही होता है आपका। अब दोस्तों फीडबैक का प्रोसेस, ऐसा कोई फीडबैक का कुछ खास प्रोसेस नहीं होता है। देखो सबसे पहले क्या होता है, सेंडर ने मैसेज को इनकोड किया, फिर चैनल, फिर रिसीविंग, फिर डिकोड किया मैसेज, फिर sender encoding, channel receiving, decoding. अब source of feedback, feedback in communication process. Feedback जो है चलता रहता है, फीडबैक कभी भी खत्म नहीं होता है भाई साहब। फीडबैक क्या है, आप कम्युनिकेट करोगे सामने वाला फीडबैक देगा, तो ये कम्युनिकेशन का ही प्रोसेस है, ठीक है ना। ओके, अब दोस्तों प्रोसेस का हिस्सा है। अब in communication only after message become effective, message effective कब होगा, विथ फीडबैक इन रिटर्न, जब तक कि फीडबैक रिटर्न में नहीं आता, after recipient of the message. Feedback is said to be the most important element of communication, बहुत महत्वपूर्ण एलिमेंट होता है ये, ठीक है ना। Process and on the feedback only depend upon the effectiveness of communication. Communication कितना इफेक्टिव है ये फीडबैक के डिपेंड करता है। Feedback is said to be present in the process only when the receiver gives his reaction on the sender message. तो भैया फीडबैक तभी पॉसिबल है जब रिसीवर रिएक्शन देता है सेंडर के मैसेज के ऊपर, ठीक है। ओके, अब दोस्तों यहाँ पे कुछ है, फिर इसका नीचे आ जाते हैं, ऐसा कुछ खास नहीं है ये, बट पढ़ देते हैं। Feedback is the measuring rod of communication. Feedback एक रॉड है नापने का, क्या नापने का कि कम्युनिकेशन अच्छा है कि बेकार है, ठीक है ना। कम्युनिकेशन का इफेक्टिवनेस, कितना अच्छा कम्युनिकेशन है, ठीक है। अब मान लो हमने कुछ बोला, सब बच्चों ताली बजाए, इसका मतलब अच्छा कम्युनिकेशन था, ठीक है। कम्युनिकेटेड मैसेज गेट्स इवैल्यूएटेड, जो कम्युनिकेटेड मैसेज है उसको इवैल्यूएट करना, अप्रिशिएट करना as per the reactions, the message is modified to make it effective. मान लो कि मैं कहीं गया, मुझे भाषण देना है, मैं भाषण देना स्टार्ट किया, सब लोग भैया इधर उधर देख रहे हैं, बात करें अपना। कम्युनिकेशन ऐसा होना चाहिए कि भैया सामने वाले का रिएक्शन भी आए, वाह वाह क्या बात है। तो कहने का मतलब है कि सामने वाले का रिस्पॉन्स देख के मैं समझ जाऊंगा कि मुझे अपने कम्युनिकेशन आगे के कम्युनिकेशन में चेंज करना है कि नहीं, ठीक है। It is very necessary to know how the receiver after receiving, understanding, analysing the message express his reaction. ये बहुत जरूरी है कि सामने वाला कैसा फीडबैक देगा, तो अच्छा कम्युनिकेट करना चाहिए। Analysis in this process is possible only with the help of feedback. तो ये एनालिसिस करने के लिए फीडबैक का आना बहुत जरूरी है। एन एफिशिएंट कॉम्पिटेंट मैनेजर, एक अच्छा मैनेजर है, एक बिजनेस के अंदर अच्छा मैनेजर है सक्सेसफुल इन इफेक्टिव कम्युनिकेशन, तभी वो एक, देखो जितना अच्छे से आप लोगों से बात करोगे उतना ही बिजनेस आपका अच्छे से चलेगा, ठीक है ना। ओके, तो ये आपका हो गया, ठीक है। तो फीडबैक आना बहुत जरूरी है एम्प्लॉयज़ का। एम्प्लॉयज़ आपको सामने से वाह वाह सही क्या बात है क्या बात है, पीठ पीछे आपको कहीं आए हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। Okay, therefore for an effective decision making process manager must provide an opportunity to getting the feedback, कि उनके साथ कम्युनिकेट करके उनका फीडबैक भी कुछ बताओ उनको, फिर पूछो कि हाँ ठीक था, सब कुछ सही था, आप बता सकते हो आप जो कहना चाहते हो, ठीक है ना। उनको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों हाउ टू इम्प्रूव फीडबैक। अब देखो जब भी ये टॉपिक पढ़ रहे हो ना, देखो मूल मंत्र क्या है, जब भी किसी टॉपिक का कोई पॉइंट पढ़ो तो टॉपिक माइंड में होना चाहिए। फीडबैक मतलब कि मैसेज को रिसीव करने के बाद में रिसीवर का रिस्पॉन्स, चाहे वो अच्छा हो चाहे वो बेकार है। अब उसको ठीक कैसे किया जाए, पहला help, feedback is helpful in understanding. Feedback क्या होता है, समझने में हेल्प करता है सेंडर को कि मैसेज सही से पहुंचा कि नहीं पहुंचा, ये मदद करता है किसको, रिसीवर को। दूसरा दोस्तों यहाँ पे ध्यान दो, मैं अंदर नहीं पढ़ूंगा आपके सामने, ध्यान दो। फिर descriptive, the nature of feedback is basically descriptive. भैया फीडबैक जो होना चाहिए ना वो डिस्क्रिप्टिव होना चाहिए, because of its descriptive nature it is possible to make desirable change in the earlier message on the basis of analysis reaction. Sender ने जो मैसेज भेजा है तो भैया जब वो फीडबैक जब आएगा तो उसको पता चल जाएगा कि हाँ क्या क्या प्रॉब्लम थी, क्या क्या कमियां थी, तो नेक्स्ट टाइम वो उसको और डिस्क्राइब करके बताएगा, ठीक है। स्पेसिफिक फीडबैक जो होना चाहिए ना वो स्पेसिफिक होना चाहिए, मतलब कि अपने मन से वो और फीडबैक देगा, सर आप क्या बोलते हैं ज़्यादा अच्छा कपड़ा पहन के आते हैं या फिर ये है या घड़ी पहन के आते हैं, ये सब फीडबैक नहीं होना चाहिए। फीडबैक का मोटिव होना चाहिए स्पेसिफिक, मैनेजर ने जो कम्युनिकेशन किया हुआ है उसी के रिगार्डिंग स्पेसिफिक फीडबैक होना चाहिए, ठीक है ना। ये फीडबैक भी हो गया आपका, स्पेसिफिक भी हो गया। फिर लिसनिंग, लिसनिंग का मतलब है फीडबैक इज पॉसिबल. देखो फीडबैक आप तभी ना दोगे जब आप सामने वाले को सुनोगे। मैं आपको पढ़ाया हूँ, आप सुन ही नहीं आए हो, फिर आप क्या आए हो सर हमको समझ में नहीं आया। तो भैया फीडबैक आप तभी देने के कैपेसिटी में हो जब आप उस चीज़ को सुन रहे हो। सामने वाले का कम्युनिकेशन आपने सुना ही नहीं तो आप फीडबैक कैसे दोगे। तो सुनना बहुत जरूरी है पाए, तो अच्छे से सुनो, इफेक्टिव लिसनिंग। सुनने के बाद समझ में नहीं आए, देखो कभी भी कोई टीचर बहुत बच्चे कहते हैं सर हमको समझ में नहीं आया, तो एक बार आप ध्यान से बैठ के खुद उसको समझने की कोशिश करो पाइए, फिर आपको हर टीचर की पढ़ाई अच्छी लगने लगेगी, ठीक है। फिर टाइम, दोस्तों फीडबैक जो है टाइम पे देना चाहिए। The yes time consumed between the communication of message and recipient of its feedback more happy effectiveness and advantage. The time factor is very important in the feedback. दोस्तों कितने कम टाइम पे आप फीडबैक दे, मैंने पढ़ाया बताया आपने फीडबैक दिया, तो टाइम और feedback is necessary in case of communication process, क्योंकि अगर आपने फीडबैक तुरंत नहीं दिया तो हमको लगेगा आप समझ चुके हो, फिर बाद में कहोगे हमको तो आया ही नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। Specific behaviour, feedback always prefer to some definite reaction of behaviour. देखो होता क्या है, कभी कभी कोई टीचर ने किसी को पढ़ाया और बच्चे ने फीडबैक दिया, टीचर कहेगा अच्छा हमने तो सही से पढ़ाया था, तो कभी कभी सामने वाले का बिहेवियर भी इससे इफेक्ट होता है। तो ये बात ध्यान रखना चाहिए कि फीडबैक आपका कैसा है, ठीक है ना।
सामने वाले के पास में किस तरह से उसका बिहेवियर भी चेंज हो सकता है, इसका बिहेवियर पे असर पड़ता है, ठीक है ना। ओके, गोल ओरिएंटेड फीडबैक क्यों पॉसिबल है? तो फीडबैक क्या होता है ना, देखो मैंने मुझे हम लोग एक बहुत कंपनी के अंदर मैनेजर हैं और दस पंद्रह लोग काम कर रहे हैं। मैंने एक कम्युनिकेट किया हम लोग की प्लानिंग ऐसे होगी, ये होगा वो होगा, तो बहुत सारे लोगों ने फीडबैक दिया कि हाँ सर ऐसे होगा, ये होगा वो होगा, यहाँ पे ये कमी है। तो फीडबैक देने से हम लोग कहीं ना कहीं अपने गोल को अचीव करने के लिए आगे बढ़ते जाते हैं, क्योंकि फीडबैक होता क्या है, सामने वाली चीज़ों को, क्योंकि काम उन्हीं को करना है, अगर वो अपना फीडबैक नहीं देंगे तो बाद में जब दिक्कत आएगी तो भैया क्या ही फायदा। तो कम्युनिकेशन क्यों होता है, आने वाली प्रॉब्लम्स को पहले ही सॉल्व करिए with the help of communication, and feedback is the most important tool which reduce the possibility of conflict which arise in the future. Future में आने वाली समस्याओं को कम करने के लिए हम लोग पहले ही कम्युनिकेशन करते हैं और फीडबैक एक मोस्ट इफेक्टिव टूल है प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, ठीक है। कंट्रोल, भैया कंट्रोल मतलब होता है कम्युनिकेशन में चीज़ों को कंट्रोल। देखो कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा अगर होगा तो भी बेकार है, बहुत कम होगा तो भी बेकार है। एक अच्छा कम्युनिकेशन वही है कि कम टाइम में आप मैक्सिमम चीज़ों को समझ सको, तो कम्युनिकेशन को कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। नेगेटिव फीडबैक ना आ जाए, ठीक है ना। कभी कभी किसी के बारे में नेगेटिव फीडबैक आता है, पॉजिटिव फीडबैक भैया आपके बारे में अच्छा अच्छा बोलेगा आपको बहुत अच्छा लगेगा, अगर आपके बारे में कोई भी नेगेटिव बोलेगा तो आपको बुरा लगेगा, ठीक है। बट अगर वो सच में नेगेटिव तो आपको उसको पॉजिटिव करना चाहिए, ठीक है ना। ओके, तो कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। तो ये हो गया आपका भैया। अब दोस्तों इंपॉर्टेंस ऑफ फीडबैक, तो मैंने आपको क्या बोला कि फीडबैक का क्वेश्चन आ सकता है, तो इसका आप बताओ कि फीडबैक क्या होता है, कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, इंपॉर्टेंस भी बता सकते हो, ठीक है ना। ओके, तो इंपॉर्टेंस भी देखे थे हम लोग, ठीक है। ऐसा कुछ खास नहीं है, देखोगे ना तो एक पॉइंट आप चाहो तो इस लाइन का एक पॉइंट बना के शॉर्टकट में ये कहना पड़ेगा, मैं दिखाते हैं कैसे। In an organization, business unit, feedback about the message from the receiver is very necessary to make the whole communication process effective. तो ये देखो कम्युनिकेशन प्रोसेस को इफेक्टिव करने के लिए फीडबैक बहुत जरूरी है। पहला पॉइंट ये बन गया। देखो बाद में आपको कोई बताएगा नहीं ये चीज, वरना आपको लाइन तो आप रट नहीं पाओगे, एग्जाम में लिख नहीं पाओगे। तो ये एक तरीका है जिससे आप किसी भी सेंटेंस को पॉइंट में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है ना। ये बहुत कम लोग आपको बताएंगे। तो कम्युनिकेशन प्रोसेस को इफेक्टिव करने के लिए ये क्या है, फीडबैक बहुत जरूरी है। It is because feedback the sender is able to improve performance. ये देखो बड़ी अच्छी चीज है कि परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने के लिए सेंडर अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर पाएगा कि भैया बाद में वो अच्छे से कम्युनिकेट कर सके। Effective communication is an important managerial quality. एक अच्छा कम्युनिकेशन मैनेजमेंट की क्वालिटी होती है। And feedback makes it's effective by controlling exchange of idea and information process. And उसको और अच्छा करने के लिए फीडबैक हेल्प करता है। To make feedback effective and useful, criticism should always be take as an advice और सजेशन। तो भैया अपने कम्युनिकेशन को अच्छा करने के लिए फीडबैक को हमेशा गुड अच्छे तरीके से लेना चाहिए। अगर नेगेटिव भी रिस्पॉन्स आए तो भी उसको अच्छे से जो एंड नेक्स्ट टाइम इंप्रूव करो, ठीक है। Criticism should be rather welcome treating as a solution to problem. Criticism मतलब कि अपनी बुराइयों को वेलकम करो, सीखो, समझो एंड उससे आगे के कम्युनिकेशन प्रोसेस को अच्छा करो, ठीक है।
Feedback is a motivating factor in communication process. ये क्या एक मोटिवेटिंग फैक्टर है, जब हम कुछ आपको बताते हैं, आप फीडबैक देते हो तो भैया हमको मोटिवेशन मिलता है कि वाह हमने आपको अच्छे से बताया, ठीक है। It is the last step and with it communication process gets completed and therefore no effective communication is possible without feedback. कोई भी अच्छा कम्युनिकेशन प्रोसेस बिना फीडबैक के पॉसिबल नहीं है। तो हम लोग का फर्स्ट चैप्टर का मेन पोर्शन खत्म हो गया है। ये सिम्बायोटिक इंटरैक्टिज्म, ये एक एडिशनल टॉपिक है आपके इस चैप्टर के अंदर, ठीक है, आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, बट भैया विद्यापीठ वालों का या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी का भरोसा नहीं होता है कि वो क्या पूछ दे, क्योंकि ये कम्युनिकेशन प्रोसेस का पार्ट है भैया, आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। वहाँ पे लिखा नहीं गया स्पेसिफिक, बट क्या लिखा आपके सिलेबस में, कम्युनिकेशन प्रोसेस, तो आपको पढ़ना तो इसको भी पड़ेगा, बट हम लोग नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। होप कि आपको कम्युनिकेशन प्रोसेस अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ये क्या होता है ये भी कुछ कठिन नहीं है, नेक्स्ट पार्ट में इसको देखेंगे, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब के बिना जाना मत। मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.